नमस्कार दोस्तों, मैं देवेंद्र, मेरे YouTube channel civil engineer DK में आप सभी लोगों का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। एक Civil Engineer होने के नाते हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी यह बनती है कि साइट पे हो रहे सारे एक्टिविटीज बेहतर क्वालिटी के साथ एग्जीक्यूट किया जा रहा है या हम क्रॉस चेक करें। तो अपने आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं मेसनरी वर्क का चेकलिस्ट कैसे बनाया जाता है और उस चेकलिस्ट में हम क्या-क्या पॉइंट्स इंक्लूड करते हैं या हम डिस्कस करने वाले हैं। आइए आगे वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ब्लॉक वर्क, Brickwork या किसी भी तरीके का मेसनरी वर्क का चेकलिस्ट के बारे में जानेंगे। यह जो स्क्रीन पे चेकलिस्ट विजुअल है यह मेरे साइट का है। मैं अपने साइट पे यह चेकलिस्ट यूज करता हूँ मेसनरी वर्क का क्वालिटी को चेक करने के लिए। तो मैं डिटेल में एक एक पॉइंटर्स को आप लोग को समझाऊंगा। आइए वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले आप अपना साइट का नाम लिखोगे। यहाँ पे एग्जाम्पल के लिए मैंने अपना साइट का नाम लिख रहा हूँ। सपोज that मैं फैक्ट्री प्रोजेक्ट पे काम कर रहा हूँ तो फैक्ट्री प्रोजेक्ट लिख दिया। यहाँ पे आपका जो भी प्रोजेक्ट का नेम होगा वो आप मेंशन करोगे, एक्स वाई जेड जो भी हो। उसके बाद उस प्रोजेक्ट की क्या लोकेशन है वो आप फुलफिल फिल कर दो। इसमें मैंने अभी के लिए दिल्ली ले लिया। ये कितने तारीख को चेक किया जा रहा है वो डिटेल्स आप इनपुट करो। तो ये tenth ten two zero two two कर दिया मैंने। अब इन पॉइंटर्स पे हम समझते हैं एक एक करके कि क्या-क्या इसमें डिटेल में मेंशन किया गया है जो आपको साइट पे चेक करनी चाहिए। तो सबसे पहला पॉइंट जो हम देखेंगे Brickwork करने से पहले कि क्या कॉन्ट्रैक्टर ने या सब कॉन्ट्रैक्टर ने सारा सेफ्टी नॉर्म्स फॉलो कर रखा है। जैसे एग्जांपल मैं आपको बताऊं, सेफ्टी नॉर्म्स किस तरीके का सेफ्टी नॉर्म। सपोज that आप हाइट पे काम कर रहे हो, फोर्थ फ्लोर पे कर रहे हो, टेंथ फ्लोर पे कर रहे हो, उस केस में ऊपर से मटेरियल या लोग का गिरने का चांसेस होता है, तो उसे अवॉइड करने के लिए क्या सेफ्टी नेट लगाया गया है, इस तरीके का सेफ्टी नॉर्म्स हम क्रॉस चेक करेंगे। अगर किया गया है तो आप वहां पे यस में टिक मार्क कर देना, नहीं किया गया है तो अदरवाइज नो में कर देना। ये बहुत ही सिंपल सा चेकलिस्ट होता है। सिमिलरली दूसरा पॉइंट हम देखें तो इसमें हम क्रॉस चेक करेंगे कि क्या Brickwork शुरू करने से पहले जहाँ पे Brickwork करनी है उस एरिया को क्या पूरी तरीके से साफ किया गया था, वहां पे कोई लूज कंक्रीट या किसी तरीके का अदर डर्ट्स तो फैला हुआ नहीं है। इससे क्या होगा, बॉन्डिंग में अफेक्ट होता है। इसीलिए हम इंश्योर करना होगा कि वहां किसी भी तरीके का लूज मटेरियल या कंक्रीट नहीं पड़ा होना चाहिए। अगर पड़ा होगा सपोज that, तो आप यहाँ पे इस पॉइंट में टिक कर दोगे, टिक this point.
सिमिलरली थर्ड पॉइंट हम चेक करेंगे। थर्ड पॉइंट जो आता है अपना इस चेकलिस्ट में वो है is line out for masonry work check, मतलब जो चुनाई हो रही है या जो Brickwork साइट पे किया जा रहा है क्या वो प्रॉपर लाइन में है। सूत्र डोरी बाँध के हम चेक करेंगे उसकी अलाइनमेंट क्या है। अगर ठीक है तो यस में टिक कर दो और गलत है तो नो में टिक कर दो। सपोज that अभी के लिए अच्छा था तो हमने यहाँ पर टिक मार्क कर दिया। मैं टिक लिख रहा हूँ, आप टिक मार्क का साइन यूज कर लेना। जो फोर्थ पॉइंट हम इस चेकलिस्ट में देखेंगे कि क्या जो मोटर यूज किया जा रहा है Brickwork करने के लिए वो क्या एज पर स्पेसिफिकेशन या रिक्वायरमेंट ही है। Suppose that one is to six, one is to four जो भी ड्राइंग में मेंशन था, क्या वही मोटर की रेशियो है, मिक्स रेशियो, या कुछ और किया जा रहा है, ये हम इंश्योर करना पड़ेगा हमें Brickwork शुरू करने से पहले। ठीक है, तो यस में टिक कर दो, अदरवाइज नो वाले ऑप्शन में आप टिक करोगे अगर कोई इशू है तो। सिमिलरली जो बहुत ही इंपॉर्टेंट पॉइंट है, नेक्स्ट पॉइंट, हमें ये चेक करना होता है कि जो Brickwork किया जा रहा है क्या एज पर डायमेंशन ही किया जा रहा है। सपोज that slab area में किस पार्टिकुलर पोजीशन पे वॉल खड़ी करनी है और कितनी डायमेंशन की है, हमें ये इंश्योर करना पड़ेगा कि वो ड्राइंग से मैच कर रहा है। अदरवाइज एक बार आप बना दो तो उसे हमें डिसमेंटल करनी पड़ेगी, जो एक्स्ट्रा कॉस्ट प्रोजेक्ट की बढ़ा देगी। तो ये चेक करना बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। सपोज that कोई एरर आप पाते हो तो आप यहाँ पे टिक मार्क करोगे नो के ऑप्शन में। सिमिलरली Brickwork के समय जो नेक्स्ट पॉइंट हमें ध्यान देना पड़ता है, जो इस चेकलिस्ट में मेंशन है, वह है कि क्या Brickwork के दौरान हमने डोर्स एंड विंडो के करेक्ट ओपनिंग डायमेंशन छोड़े हैं और सही लोकेशन पे छोड़े हैं नहीं, यह क्रॉस चेक करेंगे। जहाँ पे ड्राइंग में दी गई थी वहीं पे ही विंडो और अदर ओपनिंग्स होने चाहिए। दिए गए हैं तो very good, then we will take in yes part. Similarly next point पे we will check for the curing arrangements, कि क्या चुनाई होने के बाद क्यूरिंग की प्रॉपर अरेंजमेंट है कि नहीं, वहाँ पानी का क्या व्यवस्था। सपोज that दसवें तल्ले पे कास्टिंग हो रही है तो वहाँ पे क्यूरिंग कैसे होगा, क्या पानी कैसे ले जा रहा है कॉन्ट्रैक्टर या सब कॉन्ट्रैक्टर, क्या अरेंजमेंट है, वो हम चेक करेंगे। अगर नहीं होगा तो हमें ऑर्डर देके उसे क्यूरिंग के अरेंजमेंट्स करवाने पड़ेंगे, नहीं तो और वो अनेबल है या नहीं करना चाह रहा है या किसी भी तरीके से नहीं हो पाता है उतने टाइम, तो आप इस चेकलिस्ट में उसे नो में मेंशन कर दोगे, टिक मार्क लगा दोगे। सिमिलरली इन सब के अलावा कोई और एक्स्ट्रा पॉइंट जो आपको नजर आता है वो आप यहाँ पे लिख सकते हो। जैसे ऑब्जर्वेशन में कुछ भी है कि सेफ्टी वाले पॉइंट से ही एक ऑब्जर्वेशन हम लिखाते हैं, ए, लिखते हैं कि labour was not following safety norms. ये एक एग्जांपल है, ये नॉर्मली फर्स्ट पॉइंट में ही कंसिडर हो जाएगा, उसने सेफ्टी हेलमेट नहीं पहना है, किसी भी तरीके का सेफ्टी नॉर्म्स हो सकता है, या अदर पॉइंट वो यहाँ पे हम एज ए ऑब्जर्वेशन कमेंट पे लिख देंगे। जरूरी नहीं हो कि नेगेटिव कमेंट ही लिखा जाए हर टाइम, पॉजिटिव फीडबैक भी लिख सकते हो, जो आप ऑब्जर्व कर रहे हो, अच्छी चीजें भी होंगी वो भी ऑब्जर्वेशन में लिख सकते हो आप, ताकि वो फ्यूचर फीडबैक में काम आएगा। सिमिलरली आप क्लाइंट हो तो क्लाइंट का सिग्नेचर करोगे, और क्लाइंट नहीं हो तो क्लाइंट से सिग्नेचर करवाओगे जो उतने टाइम साइट पे आपके साथ है, और फिर आप अपना सिग्नेचर यहाँ पे करोगे। तो दोस्तों अभी हमने देखा एक मेसनरी वर्क के लिए क्या चेकलिस्ट होना चाहिए। ऑलमोस्ट सभी पॉइंट मैंने कंसिडर कर लिए हैं, फिर भी कई अलग-अलग साइट्स पे ये अलग-अलग टेम्पलेट्स फॉलो किए जाते हैं। ये बहुत हद तक कॉमन पॉइंट्स हैं जो सभी चेकलिस्ट में इंक्लूडेड रहते हैं। कुछ और पॉइंट जो मैंने मिस किए हैं आपके माइंड में आ रहा है तो कमेंट करके बताओ, और यह भी कमेंट करो कि नेक्स्ट मैं किस पॉइंट पे कवर करूं, कौन सा चेकलिस्ट पे बात करूं, या और कोई पॉइंट है जो आपकी रिक्वायरमेंट है जिस पे आप वीडियो देखना चाहते हो तो कमेंट करके बताओ।
अगर आपको यह पूरी जानकारी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर देना और मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर देना। आगे मैं किस टॉपिक पे वीडियो बनाऊं यह भी कमेंट करके बताओ। धन्यवाद।